जासी में असमाजिक तत्तों ने माहोल खो विगार्वे की बड़ी कोशिस करी है नवाबाद थाना चेत्र के इलाइट चोकी छेत्र में आवेवाले डीजल लोकोशेड नो नंबर के पास बने मंदर में देवी जी की मूर्ती की गर्दन तोड़ के ले गए कच्छु आपराधिक तत्व और इपूरी घटना के बाद हरकम पचे हैं कई सारे लोग उतर धरने पर बैठे हैं इस्तानी सद्धालों दार्विक मानता वाले सब लोगन को कैवो है कि जाए एक बेहद निंदनी घटना है और एके दोसियन खो सबक जरू मिले चाहिए मूर्थी किसी ने जिए गर्दन काड़ दी मेले जब दर्वाजा कोला जब पता है नहीं हम सुबह साथ बजी आए तो यहां पर मातमईया का सर नहीं है सखनान है और विश्चोरी आमंन जी वहां पर देवीजी की स्थापना या सतना अब टक इंसानों की ओपर थी सब देबताओं के साथ भई घटना घटत हो रही है तो यह जो एक चल रही है कि सर्फेывать ना तोड़ दी सिर्फ रेना तोड़ दी यह सब खतम हो करके और यहां पर उन अपरादियों को सीगर से सीगर ग्रफतार किया जाए एनसी की कारवाई हो फास्ट रेक कोल्ड का गठन हो जो सनातन संस्क्रती को बरबात करना चाहते हैं जो हिंदू धर्म के बिरोधी हैं ऐसे लोगों के खलाब में सकते सकते कारवाई की आवशकता है स्री विश्वाशी अन्वान मंदर पर जी यहां दुर्गे मता की पृतिमा है उनका सर अलग कर दिया गया और सर आसपास देखा गया कहीं मिलनी रहा है हम लोग उने सुवश्व कोने साथ बज़े देखा कम मंदर के कोला गया तब उसमें मूर्तिन का सर नहीं था जो कवड़ा और कवारी चांडी के भर लेते वो नहीं हो साराण हर नहीं थाWith है नहींने ताला नहीं रहा गया और यहां कहीं से जहां से नहीं ही हो यह अंदाज नहीं रह सकते क्यों हम सीची टीवगे यहां चौड़ा सा सामन एब उसका नहीं बता सकते हैं पर जो यहां चुआ गया है केबल तर्वार चुई गई और कुछ नहीं है नहीं कोई नहीं रहता है यहां पर हमारा घर बगल में है तो इस कारण बस हम यहां जाडू पहुंचा करते हैं असमाज एक तब तो ना जाने का सोच के ऐसी घटना को अंजाम देद जन्ना के बल आपरादिक घटना है बलकि समाज में बैमनस और कई सारे नए अपरादों को जन्देवे वाली भी साबित हो सकत है सर्वत्तम निर्मार के लिए मैसन स्मेंट